Hello friends, welcome to Anoop study zone. चलिए इस क्लास में हम लोग देखेंगे भिन्न के बारे में। हम लोग अभी तक number system में कौन-कौन से टॉपिक देख चुके हैं। आपका number system का पूरा वर्गीकरण हो चुका है, उसके बाद आपका इकाई अंक हो चुका है, स्थानीय मान कैसे निकालते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग बात करेंगे भिन्न और दशमलव की बात करेंगे, ठीक है। भिन्न से आपके इस एग्जाम में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो भिन्न देखिए क्या होता है, किसी भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी संपूर्ण के एक भाग को दर्शाती है। जैसे कहने का मतलब, अगर आपके पास एक सेब है, आपको नहीं पता कि इसका कितने ग्राम का है, लेकिन अगर आपसे बोला जाए कि इसका जो है, इसका जो एक चौथाई भाग आपको किसी को देना है, तो आप इसका एक चौथाई क्या करेंगे, इसको चार बराबर बराबर भागों में काट देंगे और इसका जो एक भाग होगा इसको दर्शाने के लिए क्या करेंगे, एक बटे चार कर देंगे, ठीक है। और ये जो ऊपर वाली वैल्यू होती है इसको क्या कहते हैं हम, अंश कहते हैं, और जो नीचे वाली वैल्यू होती है इसको क्या कहते हैं, हर कहते हैं। बेसिकली अंश और हर इतना जान लीजिए कि जितने भागों में बांटा जाए, जैसे अगर कोई भी एक मान लीजिए बड़ा सा स्टिक है, अगर उसको हम लोग पांच बराबर भागों में बांटते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, अगर इसको पांच बराबर बराबर भागों में बांटते हैं तो जितने भागों में बांटा जाएगा उसको आप हर में लिखेंगे, और जितने भाग को आपको डिनोट करना है, दर्शाना है, उसको क्या करेंगे, उसको आप ऊपर लिखेंगे, अंश में लिखेंगे, ठीक है। अंश को आप इंग्लिश में न्यूमरेटर कहते हैं, और जो आपका हर होता है, हर को क्या कहते हैं, डिनोमिनेटर, ठीक है। तो ये आपकी क्या प्रॉपर्टी हो गई, अंश और हर की। आपका भिन्न क्या दर्शाता है, किसी भी संपूर्ण के एक भाग को दर्शाने के लिए आप भिन्न का प्रयोग करते हैं, ठीक है। जैसे आप एग्जाम्पल में देख लीजिए, तीन बटे चार, तो इसमें अंश क्या है, अंश आपका तीन हो जाएगा, आपका हर क्या है, हर आपका चार हो जाएगा, ठीक है। अब भिन्न आपके कितने प्रकार के होते हैं, देखिए बेसिकली वैसे भिन्न तीन ही प्रकार के होते हैं। वैसे अगर इसका क्लासिफिकेशन करें तो भिन्न कई प्रकार के होते हैं, जिसमें आपका रेसिप्रोकल भी ले लेते हैं, तो उसको नहीं लेना है। जो मेन आपके तीन टाइप्स के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं देखिए, तो जो आपका पहला होता है उचित भिन्न। उचित भिन्न में आपका क्या होता है, जो आपका अंश होता है वो हर से छोटा होता है, ठीक है। उचित भिन्न कैसा होता है, पहले तो हमारा जो fraction होता है वो तीन प्रकार का होता है। पहला कौन सा है, उचित भिन्न, ठीक है, और दूसरा क्या है, अनुचित भिन्न, ठीक है। पहला आपका है उचित भिन्न, दूसरा है अनुचित भिन्न, और तीसरा जो आपका आ जाएगा मिश्रित भिन्न।
ठीक है, तो पहला आपका उचित भिन्न क्या होता है? उचित भिन्न ऐसे भिन्न जिसमें क्या हो, आपका हर जो है अंश से बड़ा हो। ठीक है, जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे देख लीजिए थ्री बाई सेवन, तो इसमें क्या है, अंश आपका छोटा है, हर क्या है आपका बड़ा है, जिसमें कि आपकी जो वैल्यू आती है वो आपकी आती है वन से छोटी होती है। वैल्यू क्या होती है, वन से छोटी होती है। अगर इसको आप डिवाइड करके देखेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी हमेशा किससे छोटी आएगी, एक से छोटी आएगी। और जो दूसरा आपका है अनुचित भिन्न, ठीक है, अनुचित भिन्न में क्या होता है, इसमें आपका अंश बड़ा होता है और हर छोटा होता है। जैसे आप कह लीजिए दस बटे सात, ठीक है, इसमें देखिए जो अंश है वो क्या है, हर से बड़ा है, और इसकी जो वैल्यू आती है हमेशा और हमेशा एक से बड़ी होती है। क्या होती है, एक से बड़ी होती है। आप इसको जब डिवाइड करेंगे देखिए सात एक का सात एक बार पूरी तरीके से चला जाएगा। तो इसमें क्या होती है, एक से वैल्यू छोटी होती है और अनुचित में आपकी वैल्यू क्या होती है, एक से बड़ी होती है। और तीसरा जो है आपका मिश्रित भिन्न। मिश्रित भिन्न कैसे भिन्न होते हैं, इसमें आपके जो अंश है उसमें भी ये क्या होगा, fraction के फॉर्म में होगा, भिन्न के फॉर्म में होगा, और नीचे भी अंश भी किसमें होगा, अंश भी आपका भिन्न में होगा। ठीक है, और जो आपका हर है वो भी आपका किसमें होगा, भिन्न में होगा। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये तीन प्रकार के आपके fraction होते हैं। वैसे रेसिप्रोकल क्या होता है, रेसिप्रोकल से आपसे व्युत्क्रम, ठीक है, व्युत्क्रम क्या होता है, किसी भी जैसे आपको अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखिए तीन बटे पाँच, तो रेसिप्रोकल इसका क्या हो जाएगा, जो अंश है वो हर की जगह पे हो जाएगा और जो हर है वो अंश की जगह पे हो जाएगा। यानी कि इसको जस्ट इसका व्युत्क्रम जस्ट उल्टा कर दीजिए तो आपका जो हर है वो क्या बन जाएगा, अंश बन जाएगा, और अंश आपका क्या बन जाएगा, हर हो जाएगा। तो यही क्या होता है, यही होता है आपका व्युत्क्रम होता है। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम लोग दे, देखते हैं कि भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा भाग किस कैसे हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, देखिए एक तो सिंपल मेथड है जिसमें आपका हर समान हो, हर समान हो तो आप आसानी से कर सकते हैं, और दूसरा कैसा हो जाएगा जिसका हर आपका अलग अलग हो। ठीक है, देखिए पहला आपका टाइप कैसा हम लोग देखते हैं जिसमें हर आपके समान होंगे, जिसके हर समान होंगे उसके हम लोग जोड़ घटाना गुणा भाग चारों सीखेंगे। ठीक है, तो पहला आपका कैसा हो जाएगा, जिसका हर समान हो, ठीक है, जिसका हर समान हो उसका क्या सीखते हैं हम लोग, जोड़ सीखते हैं।
ठीक है, है ये बहुत ही बेसिक और बहुत ही सिंपल है। आपने अगर अभी तक maths नहीं भी पढ़ा है तो कोई टेंशन नहीं, आप क्या करिए बस यहाँ पे ध्यान दीजिए, बिल्कुल जीरो से आपको स्टार्ट हम कर रहे हैं, ठीक है। आपको जोड़ घटाना नहीं आता आप जोड़ घटाना भी सीख सकते हैं यहाँ पे। तो आप बस क्या करिए, क्लास पे ध्यान लगाइए। देखिए जोड़ कैसे करेंगे हम लोग, इसमें भिन्नों के जोड़ में अगर आपका हर समान है, पहले ही बताएं ये अगर x अपॉन वाई में है तो ऊपर वाला क्या है, ऊपर का आपका अंश है, नीचे वाला क्या होता है, नीचे का आपका हर होता है। तो पहला कंडीशन हमारा है जिसका हर समान हो, जैसे अगर आपको दे दिया जाए तीन बटे सात प्लस पाँच बटे सात, तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, अगर हमारा हर समान है, ठीक है, ये नीचे वाला भाग जो होता है आपका हर होता है, हर समान है तो आप क्या करेंगे, इसमें आपको लस लेने की जरूरत नहीं है, जो हर समान है बराबर में करके आप अपना हर को वहीं बराबर रखिए और अंश को जोड़ दीजिए। क्या करिए, अंश को जोड़ दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा, अंश ऊपर ऊपर जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ बटे सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, इसका जोड़ सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ये इतने सरल प्रश्न कैसे हैं, तो ये प्रश्न आपके सुपर टेट में आए हुए हैं, ठीक है, भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा भाग आया हुआ है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ था, थ्री अपॉन सेवेंटीन प्लस चौदह बटे सत्रह, ये प्रश्न आपसे पूछा हुआ था आपके एग्जाम में। तो इसका देखिए इसको किस तरीके से करेंगे, सेम है आपका हर बराबर दिया हुआ है तो हर को एज इट इज़ रख देंगे और जो आपका अंश है अंश को जोड़ दिया जाएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, चौदह प्लस तीन, लेकिन ऑप्शन में आपका सत्रह बटे सत्रह दिया ही नहीं था। क्या था आपके ऑप्शन में, क्या क्या दे रखा था, पहला ऑप्शन दिया था जीरो, दूसरा ऑप्शन दिया था दो, तीसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ था एक और चौथा ऑप्शन आपका क्या दिया था, चौथा ऑप्शन आपका दिया था इनफाइनाइट, ठीक है। तो आप तो पहले देखेंगे दो वैल्यूज़ तो ऐसे ही कट गए, इनफाइनाइट और जीरो, आपका क्या क्या बचा, या तो एक होगा या तो दो होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, देखिए सत्रह बटे सत्रह दिया है, यानी इसका मतलब क्या होता है, ये आप सत्रह से इसको डायरेक्टली काट भी सकते हैं, सत्रह का सत्रह, सत्रह का सत्रह, एक बटे एक आ जाएगा, यानी इसकी वैल्यू एक आएगी। अगर आपको इस तरीके से नहीं काट पाते हैं तो आप क्या करिए, जो हर होता है वो आपका भाजक होता है, ठीक है, और जो अंश होता है वो भाज्य होता है। तो भाजक से आप भाग दीजिए, सत्रह भागे सत्रह, ये कितनी बार में जाएगा, एक बार में, तो यहीं आपका क्या हो जाएगा, यहीं आपका एक क्या हो जाता, उत्तर हो जाता। तो आपका इसका उत्तर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक हो जाएगा, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी नोट डाउन कर लीजिए, आगे देखते हैं। जब कभी भी आप भिन्नों का जोड़ घटाना आपको दिखे तो आप उसको सरल करके जरूर लिखेगा, क्योंकि ऑप्शन में आपके जो सरल वाला फॉर्म होता है वही दिया होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन और कर लीजिए, इसके बाद हम लोग चलते हैं आगे। सात बटे नौ प्लस ग्यारह बटे नौ। चलिए इसको करिए। तो इसमें भी बिल्कुल ही सरल तरीके से क्या करेंगे, हर आपका बराबर दिया है तो हर को बराबर कर देंगे और अंश को जोड़ दिया जाएगा। सात प्लस ग्यारह, ग्यारह सात कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। ठीक है, अट्ठारह बटे नौ। तो यहाँ पे भी आपको जो ऑप्शन मिलेंगे अट्ठारह बटे नौ के फॉर्म में हो सकता है कि न मिले, तो आप क्या करेंगे, यहाँ से इसको फिर से भाग देंगे या काटेंगे। नौ इक्का नौ, नौ दूना अट्ठारह, ये आपका उत्तर कितना आ जाएगा, उत्तर आपका दो आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसको आसानी से जोड़ सकते हैं। इसके बाद हम लोग दूसरा देखते हैं घटाना। जो आपने प्रोसेस किया है जोड़ में, वही सेम तरीके से आपका क्या होगा, वही सेम तरीके से आपको घटाना भी होगा। ठीक है, देख लेते हैं। आपका पहला जोड़ हो गया, दूसरा क्या हो जाएगा, घटाना। घटाना में जैसे आपका अंश हर तो वही होता है जैसे आपको दे दिया जाए ग्यारह बटे नौ माइनस दो बटे नौ। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले आइडेंटिफाई करेंगे आपका हर बराबर है कि नहीं। आपका हर देखिए नौ और नौ दोनों बराबर दिया हुआ है, तो आप क्या करेंगे, जो हर दिया हुआ है उसको एज इट इज़ लिख दीजिए और अंश में जो दिया है ग्यारह माइनस दो कर दीजिए। कितना आ जाएगा, नौ बटे नौ आ जाएगा, यानी उत्तर कितना आएगा आपका, एक आ जाएगा। तो इस तरीके से आप घटा सकते हैं। एक क्वेश्चन आप ट्राई करिए, सात बटे पंद्रह माइनस नौ बटे पंद्रह। चलिए ये क्वेश्चन जल्दी से आप लोग अपना आंसर कमेंट करिए। देखिए अब इसका उत्तर कितना आ जाएगा, आपका हर बराबर है तो आपने हर को तो बराबर कर दिया, लेकिन ऊपर क्या है, सात में से नौ घटाना है, तो आप क्या करेंगे, उसको भी एज इट इज़ लिख देंगे सात माइनस नौ। ठीक है, जोड़ने घटाने का सिंपल तरीका, अगर आपको प्लस माइनस नहीं समझ में आता है कि प्लस में से छोटे में से बड़ी वैल्यू को कैसे घटाएं, तो देखिए आप एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पे थोड़ा सा आप कॉन्सेप्ट सीख लीजिए, कभी भी गलती नहीं होगा आपका। जैसे अगर आपको दे दिया माइनस पंद्रह प्लस बारह, तो आपको इसको क्या करना है, इसको आपको इवेलुएट करना है, यानी इसका जो जोड़ या घटाना होगा कितना होगा। ठीक है, इसका जोड़ कितना होगा, तो आप देखिए जो माइनस वाली वैल्यू हो बड़ी है और जो प्लस वाली वैल्यू हो क्या है, छोटी है। अब आपको यहाँ पे बीच में प्लस दिख रहा है तो आप कहेंगे पंद्रह में बारह जोड़ देते हैं, जो आएगा पंद्रह दस पच्चीस दो सत्ताईस आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आपको दो अलग अलग साइन दिखें तो आप देखिए कि किसका साइन बड़ा है। अगर दोनों साइड अलग हैं, दोनों के साइन अलग अलग हैं, तो आप एक काम करिए, बड़ी वैल्यू में से हमेशा और हमेशा छोटी वैल्यू घटा दीजिए। ठीक है, आपको क्या करना है, अगर आपको एक प्लस में एक माइनस में दिया है, आपको नहीं पता चल पा रहा है कि उसके उसका जो उत्तर होगा प्लस में आएगा माइनस में आएगा, कैसे आएगा, तो आप एक काम करिए, सबसे पहले जो बड़ी वैल्यू दी हुई है, बड़ी वैल्यू को क्या करेंगे, छोटे से घटा देंगे। तो यहाँ पे देखिए घटाने पे कितना आया, तीन आया। इसके बाद जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है, आप देखेंगे कि कौन सी संख्या का जो साइन दिया हुआ है वो बड़ा दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए जो बड़ा पहले संख्या कौन सा है, पंद्रह है, और इसका चिन्ह जो दिया हुआ है वो माइनस दिया हुआ है, तो आपका उत्तर में भी वही चिन्ह उतर जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह प्लस बारह बराबर माइनस तीन हो जाएगा। ठीक है, अगर सेम अगर एक और टाइप का दे दिया जाए, जैसे यहाँ पे दे दिया जाए प्लस, यहाँ पे तो देगा नहीं, सेवनटीन माइनस नाइनटीन। अब क्या करेंगे, अब तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे तो एक प्लस में एक माइनस में है, तो जब आपका एक प्लस और दूसरा माइनस दिया हो तो आप फिर से वही प्रोसेस करिए कि बड़े में से छोटे को घटा दीजिए। क्या करेंगे, बड़े में से छोटे को घटा देंगे तो 19 में से 17 जाएगा, कितना बचेगा, दो बच जाएगा। और इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको करना है कि जो भी बड़ी वाले संख्या आपका चिन्ह होगा वहीं आप उतार देंगे, तो ये कितना आ जाएगा, माइनस दो आ जाएगा। ठीक है, एक प्लस का भी देख लेते हैं, जैसे अगर आपको दे दिया जाए माइनस पंद्रह प्लस सत्रह, ठीक है, माइनस पंद्रह प्लस सत्रह अगर दे दिया जाए तो यहाँ पे देखिए बड़ी वैल्यू क्या है, सत्रह है, छोटी वैल्यू पंद्रह है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अगर एक प्लस एक माइनस में है तो बड़ी में से छोटी को घटाएंगे हमेशा। देखिए हर बार वही किए हैं, बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब जो बड़ा साइन होगा वही साइन आपके उत्तर में आ जाएगा। तो बड़ा साइन आपका किस संख्या का साइन बड़ा है, प्लस का, तो यहाँ क्या उत्तर आ जाएगा आपका, प्लस टू। तो प्लस हमको लिखने की आवश्यकता होती नहीं है, तो यहाँ पे आपका उत्तर सिंपली आ जाएगा टू आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जोड़ और घटा सकते हैं। ये आप अगर इतनी चीज़ें याद है तो कभी भी आप माइनस प्लस कितना भी उलझा दिया हो आपका गलत नहीं हो सकता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आपका आपका क्या हो जाएगा, सात में से नौ को घटाना है, तो बड़ी वैल्यू क्या है, नौ है और ये सात है, तो बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को घटाएंगे तो नौ में से सात जाएगा, दो बचेगा, और जो बड़ी संख्या का साइन है वही साइन उतार देंगे, तो ये माइनस दो बटे पंद्रह, यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो यही प्रोसेस है आपका जोड़ने का और घटाने का। ठीक है, इसके बाद तीसरा क्या है, गुणा करने का। तीसरा देखिए, अब गुणा करने में हालांकि आपको अंश और हर से मतलब ज़्यादा मतलब नहीं है, हर बराबर भी होगा तब भी उसी तरीके से गुणा करेंगे, हर बराबर नहीं होगा तब भी उसी तरीके से गुणा करेंगे। तो सबसे पहले गुणा हम लोग सीख लेते हैं। तीसरा क्या है हमारा, गुणा। ठीक है, गुणा करना। इसमें जैसे आपको दे दिया सात बटे पाँच गुणे छः बटे पाँच, तो ये क्या हो जाएगा, आप क्या करिए, कुछ नहीं करना, इसमें सीधे सीधे सामने वाले से आप गुणा करिए, सात गुणे छः करिए और नीचे क्या करिए, पाँच गुणे पाँच कर दीजिए, जो भी आता है वही आपका आंसर हो जाएगा। सात छंग कितना होता है, बयालीस बटे पच्चीस। ठीक है, यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक दूसरा देखिए, जैसे आपको दे दिया जाए सात बटे नौ गुणे तीन बटे सात। तो ये आपका कितना आएगा, देखिए अगर आपको ऐसे दिया है तो इसमें आपका जो काट सकते हैं, पहले तो अंश और हर को आप काट सकते हैं। जैसे एक चीज़ है बारह बटे अगर नौ दिया है तो इसको देखो दोनों जिसमें जिसका इसका मस मस क्या होता है, सबसे ज़्यादा जो इसमें कॉमन होता है, कॉमन क्या है, तीन कॉमन है, तीन चौक का बारह और तीन त्रिक का नौ। तो इसको इस तरीके से ऊपर नीचे काट सकते हैं और जब गुणा करते समय हम लोग इसको क्रॉस में भी काट सकते हैं। ठीक है, जैसे क्या हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ और सात एक का सात, ऊपर कितना बचा एक एक एक, तो ये हो जाएगा एक गुणे एक बटे तीन गुणे एक, तो ये आपका कितना हो जाएगा, एक बटे तीन हो जाएगा। ठीक है, आपको इस तरीके से नहीं करना है तो आप क्या करिए, सीधे सीधे सात गुणे तीन करिए, ऊपर ऊपर का गुणा करिए और नीचे नीचे का गुणा कर दीजिए। अब कितना आ जाएगा, सात त्रिक का इक्कीस बटे नौ सते तिरसठ। ठीक है, अब इसको काट लीजिए, कितने से कटेगा, तीन से काटिए, तीन सते इक्कीस और तीन दूना छः, तीन इक्का तीन, फिर से ये सात से कटेगा, सात इक्का सात, सात त्रिका इक्कीस। फाइनली आपका उत्तर उतना ही आना है। आप चाहे जिस विधि से भी सवाल को हल करिए, उत्तर आपका क्या होता है, बराबर ही होता है। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, एक बटे तीन। तो इस प्रकार से आप अपना गुणा कर सकते हैं। चाहे तो आप स्टार्टिंग में काट लीजिए या तो आप चाहिए तो पहले गुणा करिए फिर काटिए। तो आपके लिए बेस्ट तरीका यही होगा। ये आपका क्या करेगा, टाइम भी बचाएगा और साथ-साथ आपका कैलकुलेशन भी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। यहाँ पे वही चीज़ कर रहे हैं, एक बार गुणा कर रहे हैं फिर उसी चीज़ को भाग दे के काट रहे हैं, तो ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप कौन सा प्रेफर करेंगे, आप प्रेफर करेंगे ऊपर। पहले जब आपका fraction बन जाता है, आपका इक्वेशन बन जाता है, तो पहले काट लीजिए फिर गुणा करिए। ठीक है, चलिए, तो ये आपका हो गया गुणा हो गया। ठीक है, भाग भी देख लेते हैं, भाग कैसे होगा, जल्दी जल्दी देखिए। भाग, भाग में आपका क्या दिया हुआ है, जैसे अगर आपको दे दिया जाए तीन बटे सात भागे पाँच बटे छः, तो आपको क्या करना है, भाग जो होता है जस्ट उल्टा हो जाता है, यानी कि आपका जो सामने वाला होता है उसका व्युत्क्रम का गुणा कर देते हैं। तो ये हो जाएगा आपका तीन बटे सात गुणे छः बटे पाँच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इसका आपको व्युत्क्रम का गुणा कर देना है, यही आपका भाग हो जाएगा। भाग के गुणा के तरीके से कर सकते हैं, छः त्रिक का अट्ठारह और पाँच सते पैंतीस, तो इसका उत्तर कितना आ जाएगा, अट्ठारह बटे अट्ठारह बटे पैंतीस आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं आप, इसका भाग कर सकते हैं। ठीक है, और अगर अच्छा इसको भाग ऐसा इसका व्युत्क्रम कर क्यों रहे हैं, तीन बटे सात तीन बटे सात भाग का मतलब होता है अपॉन में कर देंगे, और ये कितना दिया हुआ है पाँच बटे छः। इसका मतलब आप इसको भिन्न में इस तरीके से भी दर्शा सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें जो पहला देखो, इसमें पहला अंश दिया हुआ है और पहला हर दिया हुआ है, इसका दूसरा अंश दिया हुआ है, दूसरा हर दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, पहला जो अंश होता है वो दूसरे के हर से गुणा हो जाता है और जो दूसरे का अंश होता है वो दूसरे के हर के साथ गुणा हो, दूसरे के अंश के साथ गुणा हो जाता है। जो पहले का हर होता है दूसरे के अंश के साथ गुणा हो जाता है, तो ये इसी यही आपका क्या बन जाता है, देखो तीन से गुणा होगा कौन सा, तीन गुणे छः, तो हो जाएगा तीन गुणे छः बटे सात गुणे पाँच, सात गुणे पाँच, यही आपका मिलकर क्या बनेगा, छह का अट्ठारह बटे तीन, सात पचे पैंतीस। तो आप इन दोनों तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं, इसके बाद हम लोग देखते हैं अगर आपका हर समान न हो तब। ये तो आपका बिल्कुल सरल था, आपको केवल क्या करना था, हर को देखना था, हर बराबर है तो हर को नीचे लिख करके अंश को जोड़ना था तो जोड़ देते थे, घटाना था तो घटा देते थे। लेकिन अब आपका अगर आपका हर अलग-अलग दिया हुआ है तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसमें पहले क्या करना होगा, उसमें पहले लॉस लेना होगा, पहले लॉस लेंगे, एक और विधि है वो भी हम लोग जान लेंगे। पहले क्या है, पहले आपको अगर दे दिया जाए, अब जो दूसरा इसका दिया हुआ है जिसका हर, जिसका हर समान न हो, ठीक है, जिसका हर समान न हो उसका आप आपको जोड़ करना है। क्या करना है, जोड़। अब जिसका हर समान नहीं है उसका जोड़ किस तरीके से होगा, देखिए जैसे अगर आपको दे दिया जाए सात बटे पाँच प्लस छः बटे सात, ठीक है, तो अब इसका जोड़ कैसे करेंगे, पहला तरीका ये आप क्या देखते हैं, सबसे पहले हम लोग पहला तरीका देखते हैं जो आपका बेसिक तरीका है। क्या करेंगे, पाँच और सात का एलसीएम लेंगे यानी लॉस लेंगे। तो पाँच और सात का लॉस कितना हो जाएगा, इसमें दोनों में कॉमन कुछ है नहीं तो ये कितना हो जाएगा, इसका लॉस आपका पैंतीस आ जाएगा। अब जितना आपका लॉस आएगा पहले के हर से इसमें भाग देंगे, कितना आएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी सात आ गया तो सात का गुणा अंश में कर देंगे, सात गुणे सात हो जाएगा, ठीक है। फिर से बीच में प्लस दिया है तो प्लस करेंगे। ये सेम तरीका आपका घटाव में भी होता है, ठीक है, सेम तरीका आपका घटाना में भी अपनाया जाता है, ठीक। चाहे जोड़ना है तो आप यहाँ प्लस साइन कर देंगे, घटाना है तो यहाँ पे आप क्या कर देंगे, माइनस साइन लगा देंगे, बस डिफरेंस इतना ही है। तो अब क्या करेंगे, अब जो दूसरे का हर है उससे फिर से भाग देंगे, उसके लॉस में जो भी आया हुआ है पैंतीस आया, सात पच्चे पैंतीस, और जो आपका पाँच आता है उस उससे क्या करेंगे, दूसरे वाले के अंश में फिर से गुणा कर देंगे, तो ये आपका कितना आ जाएगा, पाँच गुणे छः आ जाएगा। टोटल आपका कितना आ जाएगा, देखिए सात सत्ते उनचास प्लस पाँच छः का तीस बटे पैंतीस, इसको आप जोड़ लीजिए, इसको जोड़ेंगे कितना आएगा, देखिए नौ आ जाएगा, नौ और चार तीन सात बटे पैंतीस, ठीक है। ये आपका क्या आ जाएगा, उन्यासी बटे पैंतीस आपका सही उत्तर आ जाएगा। अब देखिए इसका दूसरा तरीका है, अगर आपको लॉस लेकर के इतना प्रोसेस करने में दिक्कत होता है तो ये आप किसके लिए अपनाएंगे, केवल और केवल जोड़ के लिए। इसको क्या करिए, आप तिर्यक गुणा कर लीजिए और लिख लीजिए। क्या हो जाएगा, तिर्यक गुणा आप करिए, पहले ऊपर के लिए पाँच गुणे छः कितना हो जाएगा, पाँच गुणे छः, और प्लस करके दूसरी बार तिर्यक गुणा करिए सात गुणे सात, और नीचे वाला हर लाने के लिए दोनों नीचे हर का गुणा कर दीजिए, पाँच सते पैंतीस यानी पाँच गुणे सात हो जाएगा। आपको उतना करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, यहाँ पे आप डायरेक्टली पाँच छः का तीस और सात सते उनचास बटे पाँच सते पैंतीस, ठीक है, ये कितना आ जाएगा, उन्यासी बटे पैंतीस। ये आपका डायरेक्टली इस प्रकार से आप उत्तर को ला सकते हैं। अगर आपको लॉस निकालने में कोई भी समस्या होती है तो आप डायरेक्टली तिर्यक गुणा करिए और यहाँ पे उत्तर ला दीजिए, ठीक है। ये रहा आपका बेसिक तरीका। इसके बाद घटाना में क्या करना है, सेम चीज़ आपको करना है। ये जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए, अगर आप नोट नहीं कर पा रहे हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर लिया करिए, ठीक है। अभी तक आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे चैनल पे सुपर टेट के सारे सब्जेक्ट्स के क्लासेस जो हैं वो डेली के डेली चलाए जा रहे हैं, तो आप क्लास को ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, ठीक है। देखिए दूसरा जो तरीका है घटाना का, तो घटाना भी सेम तरीके का है। जैसे आपको दे दिया जाए छः बटे सात माइनस नौ बटे आठ, ठीक है, तो इसका आपका घटाना कैसे होगा, फिर से सेम प्रक्रिया अपनाएंगे। दो जो आपका हर दिया हुआ है, हर देखिए समान नहीं है, समान नहीं है तो इसका लॉस लेंगे, इसका लॉस क्या आएगा, आठ सत्ते छप्पन आ जाएगा। अब इसका डायरेक्टली गुणा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसका कुछ भी कॉमन नहीं तो इसका एलसीएम छप्पन ही आएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं निकालने आता तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे लॉस भी निकाल सकते हैं सात और आठ का। लॉस निकालने के भी कई तरीके हैं, आप इसको एक में भी निकाल सकते हैं, आप सात और आठ का अलग से गुणनखंड करके निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो इसको सात से काटेंगे, सात एक का सात, आठ बच जाएगा, फिर आठ से काटेंगे कितना आ जाएगा, आठ एक का आठ, तो इसका गुणनखंड कितना आ जाएगा, सात गुणे आठ, यानी एलसीएम कितना आ जाएगा, सात आठे छप्पन। तो यहाँ देखिए डायरेक्ट हम लोग एलसीएम निकाल लिए, ठीक है। फिर से सेम प्रक्रिया अपनाएंगे, इसको भाग देंगे, सात आठे छप्पन, आठ आया, आठ का गुणा ऊपर कर देंगे, आठ गुणे छः माइनस, अब कितना करेंगे, फिर से इसको भाग देंगे, आठ सत्ते छप्पन, सात आया, अब उसका गुणा क्या करेंगे, ऊपर वाले से कर देंगे। ये कितना आ गया, आठ छक्का अड़तालीस माइनस सात नवा तिरसठ बटे छप्पन। अब फिर से वहीं आपके पास बड़ी वैल्यू आ गई, यानी आप देख रहे हैं यहाँ पे जो माइनस वाली वैल्यू है वो बड़ी है और प्लस वाली वैल्यू क्या है, छोटी है। तो आप क्या करेंगे, बड़ी वैल्यू में से छोटी को घटा देंगे। तिरसठ में से आप अड़तालीस को घटा दीजिए, तिरसठ माइनस अड़तालीस कर लीजिए, कितना आएगा, यहाँ एक कैरी जाएगा, तेरह हो जाएगा, तेरह में से आठ जाएगा, कितना बचेगा, पाँच, और यहाँ पे पाँच बचा, पाँच में से चार गया एक, यानी ये कितना हो गया आपका पंद्रह बटे छप्पन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए साइन कैसा होगा, यहाँ पे बड़ी संख्या कौन सी है, माइनस तिरसठ, तो बड़ी संख्या माइनस है, तो ये आपका कितना आ जाएगा, माइनस पंद्रह बटे छप्पन, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप जोड़ घटाना गुणा भाग आसानी से कर सकते हैं। इसमें भी क्या है, जोड़ घटाना गुणा भाग में आपका तो जोड़ घटाना आपको आ गया, गुणा में क्या करना है, गुणा में कोई भी प्रोसेस चेंज नहीं है, जिस तरीके से आप हर समान था तब कर रहे थे, अगर हर समान नहीं है उसी प्रकार से आप गुणा भाग भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग कुछ प्रश्न देख लेते हैं जो आपका इस टॉपिक से रिलेटेड है। ठीक है, प्रश्न आपके डायरेक्टली जोड़ घटाना गुणा भाग पे नहीं होगा, ये आपका एक तरीके से एप्लीकेशन है। अब इसका यूज किस तरीके से आपको करना है ये चलिए सीखते हैं। ठीक है, ये तो आपका बेसिक एप्लीकेशन हो गया। ठीक, चलिए इसमें अब क्वेश्चंस आपके किस तरीके से आते हैं, तो जो आपके क्वेश्चंस आते हैं, देखिए ये आपका क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में आपके, हम्म बोला है तीन सौ उनहत्तर के आधे, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, तीन सौ उनहत्तर के आधे का दो बटे तीन कितना होगा। ठीक है, आपसे क्या बोला हुआ है कि तीन सौ उनहत्तर के आधे का दो बटे तीन आपका कितना होगा। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, देखिए तीन सौ उनहत्तर आपको दिख रहा है, इसका आधा, तो आधा को आप भिन्न के कैसे दर्शा सकते हैं, भिन्न में आप इसको दर्शा सकते हैं एक बटे दो, इसको क्या कहते हैं, आधा कहते हैं। ठीक है, एक बटे तीन को आपका एक तिहाई, एक बटे चार को क्या कहते हैं, एक चौथाई कहते हैं। तो जब भी प्रश्न में आपके आधा, एक तिहाई, एक चौथाई दे तो आप उसको क्या करेंगे, उसको आप गणितीय रूप में बदल लेंगे। ठीक है, तो तीन सौ उनहत्तर का आधा कितना होगा, तीन सौ उनहत्तर का आधा करने के लिए आधा से गुणा कर देंगे, आपका हो गया आधा। इसका भी दो बटे तीन किसके बराबर होगा, इसका भी क्या दो बटे तीन बराबर क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे आपका दो से दो कट गया और तीन से ये कट जाएगा, तीन एक का तीन, तीन दूना छः, तीन त्रिक का नौ, किसके बराबर होगा, एक सौ तेईस के बराबर होगा। ठीक है, तो जो आपको अंक गणित की सबसे बड़ी खासियत जो होती है, जो प्रश्न दिया हुआ है अगर वही चीज़ आप गणितीय रूप में लिख सकते हैं तो आपका आधे प्रश्न तो इसी प्रकार से सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपको अंक गणित समझना है तो जो भाषा है प्रश्न की वो पहले समझना सीखिए। ठीक है, अगर यहाँ पे आपको ये दिख गया होता कि इसका आधा का दो बटे तीन, तो सीधे आप इसको गणितीय रूप में लिख करके काट के सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग इस पर कुछ और प्रश्न देखते हैं।
तो प्रश्न जो होंगे आपका, देखिए यहाँ पे डायरेक्टली तो गुणा का यूज नहीं हुआ, लेकिन उस गुणा का ही एप्लीकेशन है ये, ठीक है। तो आपको अगर गुणा नहीं आता रहेगा तो आपके ये सारे प्रश्न छूट जाएंगे, ठीक है। आपका जो अगला प्रश्न दिया हुआ है जीरो दशमलव दो चार की सबसे छोटी भिन्न में बदलकर लिखिए। क्वेश्चन दिया हुआ है जीरो दशमलव दो चार को सबसे छोटी भिन्न में बदलकर लिखिए, ठीक है। आपको क्या करना है, जीरो दशमलव दो चार को सबसे छोटी भिन्न में बदलकर लिखना हुआ है। आपके पास ऑप्शन भी चलिए दे दिया है, बारह बटे पचास, जो दूसरा ऑप्शन आपके पास है तीन बटे पच्चीस, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है छः बटे पच्चीस, और जो आपका चौथा ऑप्शन दिया हुआ है एक बटे अट्ठारह का दिया हुआ है, ठीक है। चलिए बताइए आप लोग जल्दी जल्दी। तो देखिए हमने पिछली क्लास में सीखा था किस तरीके, ये तो आपका नॉर्मल भिन्न है, हम तो ये भी सीख चुके हैं कि अगर किसी संख्या पे बार है दशमलव के बाद या दशमलव के पहले तो उसको भी हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे क्या है, जीरो दशमलव दो चार दिया हुआ है। क्या दिया है, जीरो दशमलव दो चार को आपको यहाँ से दशमलव हटाने के लिए देखिए डिजिट यानी जो दशमलव भिन्न दशमलव दिया हुआ है इसके दो डिजिट तक आपका भिन्न ये संख्या दिया हुआ है। तो आप क्या करिए, इसको सौ से गुणा कर लीजिए। आप एकदम बेसिकली क्या करिए, जहाँ पे दशमलव दिया है उसको एक मानिए और जितनी संख्या तक गया है उतने जीरोज उसमें लगा करके इसको गुणा कर दीजिए, और जितने का गुणा आप ऊपर करेंगे उतने का गुणा आप क्या करेंगे, नीचे भी करेंगे, तभी आपकी ये संख्या बराबर रहेगी। अब देखिए आपका गुणा करेंगे जीरो दशमलव दो चार में सौ का गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा चौबीस बटे सौ। अब आपका देखिए चौबीस बटे सौ ऑप्शन में नहीं है, क्यों? क्योंकि पूछा है सबसे छोटी भिन्न में बदलना है इसको, तो इसको सबसे छोटी भिन्न में बदलने के लिए चार से काटिए, चार से का चौबीस और चार पचास हम सौ, तो कितना आ गया आपका छः बटे पच्चीस। कौन सा आंसर मैच कर रहा है? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि थर्ड आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, पहले दशमलव को भिन्न में बदलेंगे और उस भिन्न का सबसे जो छोटा रूप होगा उसी को लिख देंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है दस दशमलव जीरो तीन छः को जीरो तीन छः, यहाँ पे तीन और छः दोनों पे बार नहीं, केवल छः पे बार दिया हुआ है। इसका आपको साधारण साधारण भिन्न रूप बताना है। इसका क्या बताना है? साधारण भिन्न रूप बताना है आपको। ठीक है, आपके पास ऑप्शन भी दिया हुआ है। पहला जो आपका ऑप्शन दिया हुआ है दस सही नौ बटे दो सौ पच्चीस। जो आपका दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है दस सही ग्यारह बटे तीन सौ। और जो आपका तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है, तीसरा ऑप्शन दिया है दस सही नौ बटे दो सौ पचास। और जो आपका चौथा ऑप्शन दिया हुआ है, चौथा ऑप्शन है आपका दस सही छत्तीस बटे नौ सौ निन्यानवे। चलिए जल्दी जल्दी आप लोग इसको सॉल्व करिए। हमने आपको पहले ही दूसरे क्लास में सिखाया हुआ था किस तरीके से जो बार होता है, बार को हम लोग सरल रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए जल्दी जल्दी आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। सॉल्व करके अपने जो आपके आंसर्स हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते चलिए। ठीक है, maths क्या है? maths के लिए आपको किसी नोट्स की ज़रूरत नहीं है। maths में आपको लगता है कि फॉर्मूले आपको याद करने होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगर आपको उस चीज़ का अप्लीकेशन डायरेक्टली पता है तो आपको फॉर्मूले भी क्या होंगे, ऑटोमेटिक। वो जैसे ही प्रश्न आएगा फॉर्मूला आपके दिमाग में घूमने लगेगा कि अच्छा इसको ऐसे गुणा करके लिखा जा सकता है। ठीक है, तो फॉर्मूला आप रटने की बजाय है कॉन्सेप्ट को सीखिए। जब आप कॉन्सेप्ट को सीख जाएंगे तो फॉर्मूला ऑटोमेटिक आप उसको अप्लाई करना सीख जाएंगे। एक और बात होती है, आपको फॉर्मूले याद हैं लेकिन पता ही नहीं है कि कौन सा फॉर्मूला हमको कहाँ पर लगाना है। तो फॉर्मूला रटना ज़रूरी नहीं है, ये है कि आपका कहाँ पे उसको यूज करना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ, दस दशमलव जीरो तीन छः को आपको पहले तो साधारण भिन्न में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पे देखिए दस प्लस जीरो दशमलव जीरो थ्री सिक्स आप इसको लिख सकते हैं। इसको हमने आपको लिखना भी सिखाया हुआ था। ठीक है, आप इसको दस प्लस जीरो दशमलव जीरो थ्री सिक्स लिख सकते हैं। अब इस बार का मतलब होता है कि ये इनफाइनाइट तक, अगर इस बार को हम आपको तोड़ कर दिखाना चाहें तो ये क्या लिखा हुआ है, जीरो दशमलव जीरो थ्री सिक्स सिक्स, ये मतलब कि इनफाइनाइट तक, ये कहाँ तक गया है, इनफाइनाइट तक, इसका भाग ही पूरी तरीके से नहीं हो पाया। ठीक है, ये कैसा दशमलव है, अशांत दशमलव है। ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे करते थे, जितने पे बार होता था उसको छोड़ करके बाकी वैल्यूज़ को घटा देते थे। तो यहाँ तो दस आप लिख लीजिए, यहाँ क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे छः पे बार है, यहाँ तो क्या करेंगे छत्तीस में से आपको तीन को घटा देंगे, जिस पे बार होता है उसको छोड़ करके सारी वैल्यूज़ को घटा देते हैं। तो छत्तीस में से तीन घटाएंगे कितना आएगा, तैंतीस आएगा। आपको एक और चीज़ बताए थे कि जितने पे बार होता है उसका आपका नौ आता है और बाकी जितने पे बार नहीं होता है उसका कितना आता है, जीरो। तो देखिए एक जीरो दो जीरो, यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक जीरो दो जीरो आ जाएगा। तो ये आपका कितना हो गया, दस प्लस तैंतीस बटे नौ सौ। तैंतीस बटे नौ सौ को आप सरल रूप में करिए, तीन से काटिए, तीन एक का तीन, तीन एक का तीन अपॉन तीन त्रिक का नौ, यानी कितना आ गया आपका दस प्लस ग्यारह बटे तीन सौ आ गया, ठीक है। अब आप इसको ऐड करिए। अच्छा, ये आपका डायरेक्टली ऐड करने की ज़रूरत भी नहीं, ये आपका भिन्न रूप में दे रखा है। आपका ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर टू सही है, दस सही ग्यारह बटे तीन सौ को। हम आपको एक चीज़ बता दे रहे हैं, देखिए जैसे अगर आपका एक सही एक बटे चार दे या एक प्लस एक बटे चार दे, दोनों का मतलब आपका क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। आप इसको भी सॉल्व करेंगे तो चार एक का चार एक पाँच बटे चार आएगा, ठीक है। पाँच बटे चार की वैल्यू कितनी आएगी, आप इसको कैलकुलेट करिए। यहाँ भी क्या हो जाएगा, एक प्लस एक बटे चार, तो एक बटे चार की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट टू फाइव और यहाँ पे क्या हो जाएगा one plus zero point two five. अब इसको डिवाइड करिए, चार एक का चार बचा कितना, एक यानी जीरो, चार दूना आठ और चार पंजे बीस, एक दशमलव दो पाँच, एक दशमलव दो पाँच, दोनों की वैल्यू क्या होगी, बराबर आएगी। तो आपका चाहे प्लस में दिया हो चाहे डायरेक्टली मिश्र भिन्न में दे दिया हो, आपके दोनों का जो आंसर होता है, वैल्यू होता है, बराबर होता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी नोट कर लीजिए आप लोग, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका अच्छा ट्रिकी क्वेश्चन दिया हुआ है। चलिए देखिए, जो लोग नहीं लिख पा रहे हैं वो क्या करेंगे, आप सबसे पहले वीडियो को पॉज करके लिख लिया करिए, ठीक है। सबसे पहला आपका ट्राई होना चाहिए कि क्वेश्चन जैसे ही ब्लैक बोर्ड पे आपको लिखा दिखे, आप उसको वीडियो पॉज करके सबसे पहले उसको सॉल्व करिए, ठीक है। सॉल्व करने के बाद ही आप क्या करेंगे, उसका सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक। तो इससे क्या होगा कि आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ रखा है तो इसकी आपकी प्रैक्टिस भी साथ साथ में हो जाएगी। अगर आपका कॉन्सेप्ट नहीं भी सीखे हैं तो साथ में आप कॉन्सेप्ट भी सीख लेंगे, ठीक है। दोनों काम इससे आपका आसानी से हो जाएगा। प्रश्न आपका दिया हुआ है, यदि किसी भिन्न में, यदि किसी भिन्न का अंश, यदि किसी भिन्न का अंश बारह प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, बारह प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है तथा हर दो प्रतिशत घटा दिया जाता है। हर जो है, हर को क्या करते हैं, दो प्रतिशत घटा देते हैं। दो प्रतिशत घटा दिया जाए तो भिन्न का मान, भिन्न का मान कितना हो जाता है, छः बटे सात हो जाता है। तो भिन्न बताइए, ठीक है, आपको क्या देखा है, यदि किसी संख्या के भिन्न के अंश को 12 प्रतिशत घटा बढ़ा देते हैं और जो हर है उसको 2 परसेंट घटा दिया जाता है तो जो भिन्न है छः बटे सात हो जाता है। तो उसको क्या करना है, तो आपको कौन से भिन्न ऐसी थी जिसमें ये ऑपरेशन करने पे आपका छः बटे सात आता है। आपके पास ऑप्शन भी दे रखा है, ऑप्शन दिया हुआ है चार बटे पाँच, जो आपका दूसरा ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है तीन बटे चार, तीसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ है दो बटे तीन और चौथा ऑप्शन आपका क्या दिया हुआ है, पाँच बटे छः दिया हुआ है। ठीक है, देखिए अब आपका क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पे अंश हर पता ही नहीं है, तो क्या मान लीजिए, आप मान लीजिए माना भिन्न बराबर, जिसमें आपका अंश x हो जाएगा और y हर हो जाएगा। माना भिन्न x बटे y है, यानी अंश x है और नीचे वाला क्या होता है, हर होता है। तो सबसे पहला काम क्या किया गया है, भिन्न के अंश को 12 प्रतिशत बढ़ा दिया गया है। तो आप भी क्या करिए, 12 प्रतिशत बढ़ाइए। X में क्या करना है, 12 प्रतिशत बढ़ाना है। 12 प्रतिशत का मतलब कितना हो जाएगा, एक सौ बारह बटे सौ। कितना हो जाएगा, एक सौ बारह बटे सौ अपॉन y में क्या करना है, दो प्रतिशत घटा दिया जाता है। तो y गुणे सौ प्रतिशत है, दो प्रतिशत कम हो जाएगा, कितना बचेगा, अट्ठानवे प्रतिशत बचेगा, तो हो जाएगा अट्ठानवे बटे सौ। इसी को आपको सॉल्व करना है। ये देखिए, ये मल्टीप्लाई में है तो यहाँ से सौ से सौ डायरेक्टली कट जाएगा, आपका बचेगा कितना, x गुणे एक सौ बारह बटे y गुणे अट्ठानवे। और ये भिन्न हमारा किसके बराबर हो रहा था, यही भिन्न तो हमारा छः बटे सात हो जा रहा है, छः बटे सात। ठीक है, तो ये आपका कितना आ जाएगा, इसको और सरल करिए, यहाँ पे सरल करिए। देखिए ये चार से कट, दो से काट के देखिए, दो पंजे दस, दो छके बारह, दो चौका आठ, दो नवा अट्ठारह। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, छप्पन एक्स अपॉन उनचास वाई बराबर छः बटे सात आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको यहाँ पे ऊपर देख लेते हैं। तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, चलिए यहीं सॉल्व कर लेते हैं। तो आपका x जो है ऊपर मल्टी तिर्यक गुणा कर लीजिए, छप्पन गुणे सात बटे उनचास गुणे छः। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, सात सत्ते उनचास और इसको काटिए सात वाटे छप्पन, ये कितना आ जाएगा, आठ एक्स बटे छः वाई बराबर एक बटे एक। अब यहाँ क्या तिर्यक गुणा फिर से कर दीजिए, एक्स बटे वाई बराबर आपका कितना आ जाएगा, ये नीचे चला जाएगा, ये ऊपर छः बटे आठ, यानी कि दो से काटिए दो तिहाई छः, दो चौका आठ, तीन बटे चार आ गया। तो आपका ऑप्शन तीन बटे चार दिया हुआ है, बिल्कुल दिया है। आपका ऑप्शन नंबर जो दूसरा हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे, जो संख्या दिया हुआ है, अंक गणित का मतलब ही होता है अंकों का खेल। अगर आपको जो प्रश्न दिया हुआ है उसको आप अंक में लिख सकते हैं तो आपका आधा प्रश्न ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद क्या बचेगा, जोड़ घटाना गुणा भाग जो परंपरागत रूप से बचेगा वो आप ऑलरेडी कर लेंगे। ठीक है, चलिए चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।